तो सबसे पहले हम राजमा को सोख होने के लिए रखेंगे। तो यहाँ पर बॉल में ऐड कर रही हूँ 200 ग्राम राजमा। तो मैंने यहाँ पर पैकेट वाला लिया है, आपको मार्केट में पैकेट या फिर लूज़ दोनों मिल जाएगा। तो ये जो राजमा है ये चित्रा राजमा है, एक रेड कलर का बड़ा बड़ा होता है, आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो इससे जो ग्रेवी है बहुत परफेक्ट बनती है, तो मैं अक्सर इसी का इस्तेमाल करती हूँ। तो इसे हम एक या दो बार पानी से वॉश कर लेंगे और वापस से इसमें पानी ऐड कर देंगे। इतना पानी ऐड करना है कि राजमा अच्छे से डूब जाए एंड एटलीस्ट पाँच आवर के लिए इसे हम सोक करेंगे। इससे ज़्यादा अगर आप करोगे तो जो राजमा उसका स्किन निकलने लगता है, फिर वो राजमा वाली बात नहीं रहती है। और साथ में बनाएंगे एक मसाले और दही का प्यूरी। तो मैंने यहाँ पर हाफ कप इतना दही लिया है, बहुत ज़्यादा खट्टी दही का इस्तेमाल नहीं करना है। और इसमें ऐड कर रही हूँ आधा छोटा चम्मच इतना हल्दी और आधा चम्मच ऐड कर देंगे यहाँ पर ज़ीरा पाउडर और आधा चम्मच ऐड कर देंगे तीखे वाली लाल मिर्च और एक चम्मच ऐड करेंगे धनिया पाउडर और एक छोटा चम्मच ऐड करेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। बस सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे एंड एटलीस्ट पंद्रह मिनट के लिए इसे हम रेस्ट पर रखेंगे ताकि जो मसाले हैं दही के अंदर जाकर अच्छे से फूल जाए। एंड अब नेक्स्ट मैंने यहाँ पर लिया कुकर, इसमें ऐड कर रही हूँ दो बड़ा चम्मच सरसों का तेल। सरसों के तेल में ही असली मज़ा आता है राजमा का। एंड जब तेल गर्म हो जाए तो ऐड कर देंगे एक सूखी हुई लाल मिर्च, एक तेज़पत्ता और चार लौंग ऐड कर रही हूँ, आठ से दस काली मिर्च और आधा छोटा चम्मच ज़ीरा और हींग ऐड करेंगे। हींग तो ज़रूर से ऐड करना अगर अवेलेबल है तो। बस सभी चीज़ों को अच्छे से हम चटका लेंगे और उसके बाद ऐड कर देंगे एक चम्मच भर की दरदरा पिसा हुआ अदरक, लहसुन, हरी मिर्च एंड हल्का से इसे भी हम सौटे कर लेंगे। और उसके बाद ऐड कर दे रही हूँ अनियन का प्यूरी। तो यहाँ पर छः छोटा सा इसका अनियन का प्यूरी है और थोड़ा सा मैं इसमें पानी ऐड कर रही हूँ, अप्रॉक्स आधा कप के इतना। बहुत अच्छे से मसाले भून जाएंगे एंड जो मसाले जलने वाली प्रॉब्लम वो बिल्कुल नहीं होगी। तो आप यहाँ पर जो प्याज है उसे पीस कर ऐड करोगी तभी एकदम अच्छे से ग्रेवी तैयार होगी। तो बस यहाँ पर देख सकती हो अच्छे से मैंने भून दिया है। तो अब ऐड कर देंगे तीन मीडियम साइज़ का फाइन चॉप किया हुआ टमाटर और सेम स्टेज पर ऐड कर देंगे टेस्ट अकॉर्डिंग नमक। तो मैंने यहाँ पर एक चम्मच ऐड किया है एंड बस यहाँ पर अब टमाटर को अच्छे से गलने तक भूनेंगे हम। तो देख सकती हो काफ़ी अच्छे से यहाँ पर टमाटर सॉफ्ट हो चुका है। तो अब ऐड कर देंगे मसाला और जो दही वाला प्यूरी था उसे। एंड अब हम वापस से भूनेंगे आठ से दस मिनट के लिए जब तक तेल सेपरेट ना हो जाए। तो बस यहाँ पर देख सकती हो काफ़ी अच्छे से ये भून चुका है। तो अब ऐड कर रही हूँ आधा छोटा चम्मच यहाँ पर आमचूर, चाट मसाले या फिर लेमन जूस का भी इस्तेमाल कर सकती हो। और आधा छोटा चम्मच कसूरी मेथी को अच्छे से क्रश करके ऐड करेंगे, बहुत बढ़िया सा फ्लेवर आता है। एंड बस वापस से दो से तीन मिनट के लिए इसे हम भून लेंगे। जितने अच्छे से आप ग्रेवी को भूनोगे उतना अच्छा टेस्ट आएगा। एंड चलिए एक बार मैं आपको राजमा दिखाती हूँ। देख सकती हूँ बहुत अच्छे से परफेक्ट सोख हुआ है। तो पाँच घंटे इनफ है।
एंड अगर आप इसे ओवर सोक कर दोगे तो ये राजमा का जो स्किन है वो हट जाएगा एंड अंदर से वाइट वाला आ जाता है। तो मुझे बिल्कुल पसंद है, इसलिए मैं इसे चार से पाँच घंटे के लिए सोक करती हूँ। तो बस पानी निकाल कर राजमा को मैं ऐड कर देंगे कुकर में और साथ में ऐड कर दे रही हूँ दो से ढाई कप इतना पानी। आपको चावल के साथ खाना है तो आप थोड़ा एक्स्ट्रा पानी ऐड करना एंड अगर आप इसे रोटी, चपाती, पराठा के साथ खा रहे हो तो ड्राई बना सकती हो। और साथ में ऐड कर रही हूँ एक पैकेट छोला मसाला। आपको ये किसी भी ब्रांड में मिल जाएगा एंड आप चाहो तो इसे घर पर बनाकर भी यूज़ कर सकती हो। अगर आपके पास rajma masala है तो आप उसका इस्तेमाल कर लेना। और आधा छोटा चम्मच ऐड कर रही हूँ गरम मसाला। अच्छे से मिक्स करेंगे एंड ढक्कन बंद करके कम से कम छः से सात विसल्स आने का वेट करेंगे। पहले आप एक विसल्स हाई फ्लेम पर आने देना एंड उसके बाद लो फ्लेम करके कम से कम पाँच विसल्स और आने का वेट करना। तो बस मैं अब आपको दिखा रही हूँ टोटल सात विसल्स के बाद काफ़ी अच्छे से यहाँ पर हमारा राजमा पक चुका है। एकदम परफेक्ट थिक ग्रेवी तैयार हुई है। तो फाइनली स्प्रिंकल कर देंगे ढेर सारा चॉप किया हुआ धनिया पत्ता और आधा चम्मच घी ऐड करेंगे, बहुत बढ़िया सा फ्लेवर आएगा। एंड बस आप इसे गर्मा गर्म चावल के साथ में सर्व करो, आपको खाकर मज़ा आ जाने वाला है। तो इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करना है। ट्राई करने के बाद कैसे बनी कमेंट में ज़रूर से शेयर करना। रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करो एंड चैनल पर नया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो। मैं तो नेक्स्ट टाइम तब तक के लिए बाय बाय।